हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश के जन आंदोलन। ठीक है, इससे रिलेटेड कुछ टॉपिक हम हमारी पिछली वीडियो में भी स्टडी कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं हिमाचल प्रदेश के जन आंदोलन। ओके, चलिए शुरू करते हैं दूजम आंदोलन से। देखिए, हम इन आंदोलन के कुछ मेन मेन फीचर्स ही देखेंगे, जैसे ये आंदोलन कब हुए थे और कहाँ हुए थे, ठीक है, और इसके फीचर्स क्या हैं। तो दूजम आंदोलन हुआ था 1906 में रामपुर बुशहर में, और ये असहयोग आंदोलन का एक प्रकार था। इसके बाद आया कोटगढ़ आंदोलन। कोटगढ़ आंदोलन सत्यानंद स्टोक्स ने बेगार प्रथा के विरुद्ध चलाया था, ठीक है। फिर आया भाई दो ना पाई दो आंदोलन। ये आंदोलन 1938 में चलाया था हिमालयन रियासती प्रजामंडल ने, ठीक है। इसका उद्देश्य था कि ब्रिटिश सेना को ना तो भर्ती के लिए आदमी देना और ना ही युद्ध के लिए कोई पैसे की सहायता देना। फिर था हमारे पास झुग्गा आंदोलन। झुग्गा आंदोलन चलाया गया था अठारह सौ तिरासी से अठारह सौ अट्ठासी तक। ये कहाँ पे था? बिलासपुर में। एक्चुअली बिलासपुर में राजा अमरचंद के विरुद्ध झुग्गा आंदोलन हुआ था। राजा के अत्याचारों का विरोध करने के लिए ब्राह्मण झुग्गियाँ बनाकर रहने लगे और झुग्गों पर इष्ट देवता के झंडे लगाकर कष्टों को सहते रहे और राजा के गिरफ्तार करने से पहले पहले ही ये जो ब्राह्मण थे इन्होंने झुग्गों में आग लगाकर जान दे दी और ये सब देखकर वहाँ की जनता भड़क गई और अंत में राजा को बेगार प्रथा खत्म कर प्रशासनिक सुधार करने पड़े। ठीक है, तो झुग्गा आंदोलन भी बेगार प्रथा के खिलाफ ही था। इससे पहले हमने कौन सा देखा था? कोटगढ़ आंदोलन, जो सत्यानंद स्टोक्स ने चलाया चलाया था, वो भी बेगार प्रथा के ही विरुद्ध था। ठीक है, इसके बाद हुआ था धामी गोल गोलीकांड। धामी गोलीकांड 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को धामी रियासत में हुआ था। ठीक है, एक्चुअली 13 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को शिमला हिल स्टेट हिमालयन रियासती प्रजामंडल के नेता भागमल सौंठा की अध्यक्षता में धामी रियासतों के स्वयंसेवकों की एक बैठक हुई थी। इस बैठक में धामी प्रेम प्रचारिणी सभा पर लगाई गई पाबंदी को हटाने का अनुरोध किया गया था, जिसे धामी के राणा ने मना कर दिया। ठीक है, फिर 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को भागमल सौंठा के नेतृत्व में लोग धामी के लिए रवाना हुए और भागमल सौंठा को घनाटी में गिरफ्तार कर लिया।
राणा ने हलोग चौक के पास फिर इकट्ठी जनता पर घबराकर गोली चलाने की आज्ञा दे दी, जिसमें दो व्यक्ति की मृत्यु हो गई थी और कई लोग घायल हो गए थे। फिर महात्मा गांधी की आज्ञा पर नेहरू ने दुनीचंद वकील को इस घटना की जाँच करने के लिए नियुक्त किया था। ठीक है, ये था धामी गोलीकांड। इसके बाद आया पझौता आंदोलन। पझौता आंदोलन हुआ हुआ था सिरमौर में, कब? 1942 में। ठीक है, पझौता आंदोलन भारत छोड़ो आंदोलन का ही भाग था। ये आंदोलन सिरमौर रियासत के रियासत के लोगों ने राजा के कर्मचारियों के खिलाफ चलाया था। एक्चुअली राजा के कर्मचारी की घूसखोरी और तानाशाही के खिलाफ पझौता किसान सभा का गठन किया गया था। और आंदोलन के नेता थे लक्ष्मी सिंह, वैद्य सूरज सिंह, मियाँ चूचू, बस्ती राम पहाड़ी। ठीक है, सात माह तक किसान नेताओं और आंदोलनकारियों ने पुलिस और सरकारी अधिकारी को पझौता में घुसने नहीं दिया। और आंदोलन के दौरान पझौता इलाके में चूचू मियाँ के नेतृत्व में किसान सभा का प्रभुत्व स्थापित हो गया था और सेना में, सेना ने बाद में इन्हें फिर गिरफ़्तार कर लिया था। था पझौता आंदोलन। फिर आया कुनिहार संघर्ष। कुनिहार संघर्ष हुआ था 1920 में, कुनिहार में, ठीक है। इसके जो मुख्य नेता थे वो थे गौरी शंकर और बाबू कांशीराम, ठीक है। कुनिहार संघर्ष हुआ था कुनिहार के राणा हरदेव के विरुद्ध, क्योंकि ये जो हरदेव थे इन्होंने कुनिहार प्रजामंडल को अवैध घोषित कर दिया था। लेकिन फिर कुनिहार के बाद, मतलब इस आंदोलन के बाद 9 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को राणा ने प्रजामंडल की मांगे मान ली थी, ठीक है। ये तो थे हिमाचल प्रदेश के कुछ मेन आंदोलन, लेकिन फिर कुछ अन्य आंदोलन भी हुए थे हिमाचल प्रदेश में, जैसे मंडी में 1909 में शोभाराम ने राजा वजीर जीवानंद के भ्रष्टाचार के विरुद्ध एक आंदोलन किया था, लेकिन फिर शोभाराम जी को गिरफ्तार करके अंडमान भेज दिया गया था। और ऐसा ही एक आंदोलन हुआ था रामपुर बुशहर में अठारह सौ उनसठ को। और फिर एक आंदोलन हुआ था सुकेत में अठारह सौ बासठ और अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में। ये आंदोलन हुआ था राजा ईश्वर सिंह और वजीर गुलाम कादिर के विरुद्ध। फिर था बिलासपुर में अठारह सौ तिरासी और 1930 को एक किसान आंदोलन, ठीक है। और सिरमौर में भी एक आंदोलन हुआ था जिसमें राजा शमशेर की भूमि बंदोबस्त व्यवस्था के खिलाफ भूमि आंदोलन हुआ था। ये हुआ था 1878 को, ठीक है। और फिर हुआ चंबा के भटियात में, चंबा के भटियात में बेगार के खिलाफ अठारह सौ छियानवे में एक जन आंदोलन हुआ था, ठीक है। उस समय चंबा के राजा थे श्याम सिंह।
तो ये तो थे कुछ जन आंदोलन। अब हम देखेंगे स्वतंत्रता आंदोलन एवं आंदोलनकारी। ये हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thanks for watching.